Hello my dear students, how are you all? I hope आप सब ठीक हैं। यस बच्चों, हमने हमारे कंप्यूटर का जो पहला चैप्टर था वो हमने पढ़ लिया था। यस, और उसमें हमने डिफरेंट जो कंप्यूटर्स की चीज़ें होती हैं उनके बारे में जाना था। यस ओके, आज हम बात करेंगे प्यारे बच्चों कंप्यूटर के software की। किसके बारे में बात करेंगे? software की। सबसे पहले एक एक्टिविटी आपके लिए बच्चों, सबसे पहले हमें ये बताइए कि आपके कंप्यूटर में जो सिस्टम इंस्टॉल है यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम है उसका क्या नाम है, तो वो आपको फाइंड आउट करना है। यस, इसका आंसर मैं आपको दूंगा बच्चों, जैसे विंडो सेवन होता है, विंडो थर्टीन होता है, विंडो टेन होता है, विंडो टू थाउजेंड सिक्सटीन होता है, ऐसे। फिर उसके बाद एंटीवायरस यानी कि जैसे कोई भी जंक या तो फिर कोई अटैकर हैक ना कर सके या तो फिर कोई बैड फाइल क्रिएट ना हो सके, उसके लिए एंटीवायरस होता है, तो वो कौन सा इंस्टॉल है उसका नाम लिखिए। तो उसके लिए भी नॉर्टन, क्विक हील, ये सब other other different different brand के एंटीवायरस software आते हैं। तो चलिए बच्चों, आज का जो हमारा चैप्टर है वो software के ऊपर है। सबसे पहले हम एक चीज़ समझ लेते हैं, यस, कि जो कंप्यूटर होता है उसको हार्डवेयर और software दोनों चाहिए होते हैं। Yes, hardware and software, computer requires hardware and software both. Yes, अच्छा चलिए अब हम बात करते हैं हार्डवेयर की। प्यारे बच्चों, जैसे कि आप देखेंगे फिजिकल डिवाइस जैसे कि माउस, मॉनिटर, कीबोर्ड, सीपीयू, जिनको हम देख सकते हैं और टच कर सकते हैं, यस, उनको हम हार्डवेयर कहते हैं। तो हार्डवेयर की ये एग्जाम्पल हो गए। यस, ठीक है, हार्डवेयर अकेले कोई काम नहीं कर सकते, इनको हेल्प software यानी कि अदर जो software है उनकी हेल्प लेनी पड़ती है, यानी कि software की, हार्डवेयर को software की हेल्प लेनी पड़ती है प्यारे बच्चों। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। बच्चों, वैसे तो आप देखेंगे यहाँ पर हमें पहले से ही पता है कि जो software होते हैं, जब कभी भी हम आ, कहीं पे कंप्यूटर देखते हैं या फर्स्ट टाइम लेने जाते हैं किसी दुकान से, so we already get yes pre install software. <coughs> हमें पहले से ही प्री इंस्टॉल software मिलता है। यस, आप देखेंगे यहाँ पे बताता है कि एक software का काम क्या होता है। एक जो software होता है प्यारे बच्चों, यस, वो गाइड करता है, वो डायरेक्ट करता है किसको, इनपुट, आउटपुट और प्रोसेस को जो कंप्यूटर के अंदर होते हैं। यानी आपने कुछ कीबोर्ड से टाइप किया, टाइप करने के बाद वो अंदर गया यानी कि प्रोसेस हो गया और डिस्प्ले में दिखाई पड़ा यानी कि वो आउटपुट हो गया, ऐसे।
प्यारे बच्चों, वैसे तो आप देखेंगे कि हम कंप्यूटर पे क्या-क्या खेल सकते हैं। We can play games, listen music, watch the video, document also. Yes, with the help of software components. With the help of software components. ये software कंपोनेंट्स क्या हैं, software के कौन से डिफरेंट पार्ट्स हैं, उसके बारे में हम आगे इस चैप्टर में पढ़ेंगे। अब हम आगे बात करेंगे प्यारे बच्चों, यस, किसकी? software की। किसके बारे में बात करेंगे? software के टाइप्स की। तो software के मेनली कितने टाइप्स हैं? There are two types. How many types? Two type. One is system software, then application software. System software and application software. System software में operating system, language processor, utility software, ये सब हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। देन एप्लीकेशन प्रोसेस में, software में general purpose application software, specific purpose application software, ये दो कैटेगरी आती हैं। यस, ओके। अब हम आगे बात करेंगे प्यारे बच्चों सिस्टम software के बारे में। तो बच्चों, अगर आपको कभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाए कि व्हाट इज सिस्टम software, तो ये आपका आंसर होना चाहिए यहाँ से यहाँ तक। The system software is required to control the all over operation of a system. System software जो होता है वो किसी भी कंप्यूटर में जो भी होने वाली गतिविधि हैं यानी ऑपरेशंस हैं, उनको वो क्या करता है? कंट्रोल करता है, मैनेज करता है। यस, और इसमें भी तीन तरह के जो software है उसके बारे में बताया गया सिस्टम के लिए। पहला होता है ऑपरेटिंग, जैसे आप विंडो सेवन, विंडो टेन, विंडो 2013 इनको जानते हैं। यस, ये तो ये software होता है। यस, आपने विंडो देखा भी होगा, ऐसे बना रहता है। तो ये software अलग-अलग ब्रांड के भी होते हैं, जैसे आप पढ़ेंगे विंडोज़ के हैं, लिनक्स के हैं, यस, मैक के हैं, तो अलग-अलग डिफरेंट डिफरेंट थ्री टाइप के software हैं। ऐसे मोबाइल में भी एंड्रॉयड है, आईओएस है, यस, वो आगे आप इसमें देखेंगे। तो मैं बता रहा था बच्चों ऑपरेटिंग ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। तो ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में हम क्या पढ़ेंगे, हमें ये पता चलता है प्यारे बच्चों कि ये सबसे इम्पॉर्टेंट जो software है वो होता है, इसके बिना कंप्यूटर चल ही नहीं सकता है। इसमें एक इंटरफेस के बारे में बात बताया है। इंटरफेस, इंटरफेस का अर्थ ये होता है कि आप किसी चीज़ को देख सकते हो, उसके थ्रू कम्युनिकेट कर सकते हो, इंटरेक्ट कर सकते हो। अब देखिए यहाँ पे क्या बताया कि जब कभी भी हम कंप्यूटर खरीदते हैं तो हमें पहले से ही जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो प्री इंस्टॉल्ड मिलता है, प्री इंस्टॉल ऑपरेटिंग सिस्टम मिलता है। इसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं। For example Windows, M S Windows ten, क्या है? M S Windows ten. Then Linux, क्या है? Linux. Then Mac OS Mac OS तो ये OS OS word stand for operating system. The word O abbreviation O S stand for operating system. तो आपने देखा यहाँ पे कितने टाइप के आपको कंप्यूटर में ऑपरेटिंग सिस्टम मिल रहे हैं। ऑपरेटिंग सब सिस्टम जो होती है वो सबसे पहली ज़रूरत होती है यस किसी भी हार्डवेयर को। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। Then in next it is given about the mobiles. Mobiles phone में अगर आप देखेंगे तो आपको दो मेन टाइप के ऑपरेटिंग सिस्टम मिलेंगे। इस समय जो आपके हाथ में मोबाइल है, इन दोनों में से किसी एक कैटेगरी को, यानी वो एक ऑपरेटिंग सिस्टम उसके पास है, या तो एंड्रॉयड है या तो फिर ओएस है। अब हम आगे बढ़ेंगे प्यारे बच्चों। आगे जब हम बढ़ेंगे तो हमें ऑपरेटिंग सिस्टम के भी बारे में बताया गया है कि ऑपरेटिंग सिस्टम किस तरह काम करता है। तो उस ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर भी ढेर सारी जो सिस्टम होते हैं वो एक साथ जो होते हैं काम करते हैं। यस, जैसे सबसे पहले यहाँ पे बताया गया है, आजकल के जो कम लेटेस्ट टेक्नोलॉजी आ गई है तो कंप्यूटर भी एडवांस है हमारे पास। इसी तरह जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो भी एडवांस लेवल पे है। जैसे सबसे पहला दिया है ग्राफिकल यूज़र इंफॉर्मेशन। तो आप पूछेंगे कि सर ये ग्राफिकल यूज़र इंफॉर्मेशन होता क्या है? तो बच्चों मैं आपको बता दूँ, ग्राफ और आइकॉन के थ्रू आप कंप्यूटर को इंटरेक्ट करते हो, यानी कि आपको देखेंगे कि जो ऑपरेटिंग सिस्टम है, यस, उसमें कुछ चीज़ें नज़र आ रही हैं, कुछ आइकॉन्स बने हुए हैं, ऐसे प्यारे बच्चों। यस, चलिए अब हम आगे पढ़ेंगे। आगे हमें बताया गया मल्टी यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम। बच्चों इसका अर्थ ये होता है कि एक जो ऑपरेटिंग सिस्टम होगा, यस, उसको अलग-अलग लोग अपने अलग-अलग कंप्यूटर से एक्सेस कर सकते हैं, उसको देख सकते हैं, उस पर काम कर सकते हैं, यस, उसको यूज़ कर सकते हैं। तो ये होता है multi user operating system. Yes, यहाँ पे मल्टीपल यूज़र जो है एक ऑपरेटिंग सिस्टम को अपने डिफरेंट सेम टाइम पे, एक ही समय पे डिफरेंट डिफरेंट, यस, बताया गया है, या तो सेम टाइम हो या तो डिफरेंट डिफरेंट प्लेस हो, यस, टाइम हो, वो उसको क्या कर सकते हैं, यस, एक्सेस कर सकते हैं। Then the next one is given about the multi processing operating system. बच्चों मल्टी प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में ये कहा जाता है कि आप सीपीयू के बारे में तो जानते हैं, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के बारे में जानते हैं आप सब। तो हमें पता है कि CPU is the brain of the computer, any, है ना, any computer, the CPU is the brain. तो बच्चों यहाँ पे ये बताया गया है कि कभी-कभी क्या होता है कि कुछ ऐसे भी चीज़ें रहती जिसमें एक से ज़्यादा सीपीयू जो है लगाने पड़ते हैं, यस, यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट लगाने पड़ते हैं और उसमें अलग-अलग अलग प्रोग्राम चलते हैं। तो आप देखेंगे कि जब आप सीपीयू अलग अलग लगा रहे हैं और काफ़ी अलग अलग प्रोग्राम एक साथ आप रन कर रहे हैं। यस, तो यहाँ पे बताया गया है कि ये मल्टी प्रोसेसर वर्किंग टुगेदर हो गया कि वो सब मिलकर किसी एक सेट ऑफ डेटा या फिर इंफॉर्मेशन या फिर एक सिस्टम के लिए काम कर रहे हैं। यस, तो इसके लिए इसको बोला गया है मल्टी प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम, यानी कि वो ऑपरेटिंग सिस्टम दो अलग अलग जगहों पर चलते हुए भी यस सबको कोऑर्डिनेट, सबका वर्क कोऑर्डिनेट करता है और वो एक कर देता है, तो वो होता है मल्टी प्रोसेसिंग ऑपरेटिंग सिस्टम। ऐसे ही प्यारे बच्चों आगे आता है हमारा मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। किसके बारे में? मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम, जिसके बारे में आपको क्या बताया गया है कि जो मल्टीटास्किंग ऑपरेटिंग सिस्टम होता है प्यारे बच्चों, ये पॉसिबल कर देता है कि यानी जब एक हम एक से ज़्यादा software yes at a time चला सकते हैं। यानी आप ये बोलेंगे कि सर एक टाइम पे अगर हम एक software यूज़ कर रहे हैं तो दूसरा भी यूज़ कर सकते हैं। यस, तो ये चीज़ें हो जाती हैं, समझ रहे हैं। तो ये भी जो चीज़ें ऐसे ही आप देखोगे कि जब कभी भी हम जो टास्क में अगर आप देखेंगे कि हमने ये एप्लीकेशन चलाई है, दूसरी वर्ड भी चला दिया, एक्सेल भी चला दिया, यस, तो आप देखेंगे कि वो आ, मतलब चला सकते हैं आप ऐसे। तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम जो होता है वो हेल्प करता है यस जो मल्टीपल टास्क कैरी आउट करने के लिए। फिर आता है multi threading, yes multi threading operating system, जिसके बारे में क्या बताया गया है कि जो डिफरेंट पार्ट्स होते हैं सिंगल प्रोग्राम के, अलग-अलग जो पार्ट्स होते हैं, यस, कोई भी एक प्रोग्राम होता है, इस प्रोग्राम का मतलब आप इस समझ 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 सकते हैं कि कोई एक चीज़, कोई एक टास्क, कोई एक सिस्टम जो डिफरेंट डिफरेंट लेवल से एक बना है, तो वो उसको क्या करता है, उसके सारे काम को एक एक सिंगल यूनिट को यूनाइट करता है, यस, जोड़ देता है, यस, ताकि सारी चीज़ें एक साथ हों तो सबको क्या लगे कि हाँ सब सेट ऑफ जो डेटा है वो एक साथ आ रहा है या सारी चीज़ें एक साथ हो रही हैं, ऐसा। तो ये हो गया मल्टी थ्रेडिंग ऑपरेटिंग सिस्टम, यानी कि सब चीज़ों को एक साथ लाना। फिर आता है real time operating system. Real time operating system के बारे में यहाँ पे क्या बताया गया है प्यारे बच्चों, रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में बताया गया है कि ये हमारे, हमें अलाउ करता है हमारे कंप्यूटर को कि ठीक है कि जो भी इनपुट आया है उसको हम क्या कर सकें, रिस्पॉन्ड कर सकें। यस, क्या कर सकें, रिस्पॉन्ड कर सकते हैं, यानी रिप्लाई कर सके। जैसे इसमें बताया गया है एरोप्लेन, ऑटो पायलट, ये कुछ कंट्रोल्ड हैं जो रियल टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम से कंट्रोल किए जाते हैं। ऐसे ही आपके मोबाइल पे भी कोई ना कोई होंगे, यस, जैसे ऑटो प्लेन, प्लेन मोड, यस। तो आप क्या कर सकते हैं, कुछ ऐसा आप कर सकते हैं कि ये सब डिसेबल इनेबल हो सकता है, यस, तो उसके बारे में है।
देन प्यारे बच्चों, आप देखेंगे यहाँ पे तो ऑपरेटिंग सिस्टम दिया गया, उनके प्लेटफॉर्म दिए गए, उनके डेवलपर्स हैं, किसने उनको बनाया है उसके बारे में दिया गया है। यस, तो यहाँ पे एचपी है ब्रांड में, आप देखेंगे लिनक्स, मैक, विंडोज़, यस, उनके प्लेटफॉर्म बताए गए हैं। यस, जैसे वेरियस, वेरियस मतलब डिफरेंट डिफरेंट। फिर एक है Apple Macintosh, I B M P C, various, yes, कुछ के स्पेसिफिक है, कुछ के डिफरेंट डिफरेंट है। ऐसे उनको किस डेवलपर ने डेवलप किया है, तो हेवलेट पैकवर्ड, यस, इन्होंने ये डेवलप किया है एच पी यू एक्स को। यस, ल्यूनेस टॉरवेल्ड ने जो डेवलप किया उसका नाम लिनक्स गया है। एप्पल ने जो बनाया है वो मैक ओ एस बनाया है। माइक्रोसॉफ्ट के जो हैं वो एम एस डॉस और विंडोज़ हैं। यस, ये किसके हैं? माइक्रोसॉफ्ट के। तो हमने इसमें देखा कि पॉपुलर जो से ऑपरेटिंग सिस्टम है वो किस प्लेटफॉर्म पे चलते हैं और उनको कौन से लोगों ने बनाया और उनके क्या नाम है। अब हम आगे बात करेंगे प्यारे बच्चों लैंग्वेज प्रोसेसर की। बच्चों लैंग्वेज प्रोसेसर भी एक तरह का आप देखेंगे तो सिस्टम software है। ये हमारी लैंग्वेज को समझकर कंप्यूटर को समझाता है और कंप्यूटर का जो आउटपुट है वो हमें प्रोवाइड करता है। यानी कि इसका काम होता है इनकोड और डीकोड करना। यानी हमने जो चीज़ें टाइप की हैं वो कंप्यूटर की भाषा में वो कंप्यूटर को समझाता है, उसके बाद कंप्यूटर से जो भी आंसर फीडबैक हमें रिस्पांस मिलना चाहिए आउटपुट वो हमें मिलता है। यस, तो ये काम होता है लैंग्वेज का। लैंग्वेज में दो मेन लैंग्वेज आपको यहाँ पे दिए गए हैं, जैसे आप देखेंगे C, C double plus, yes, Python, Java. तो बच्चों ये कंप्यूटर जो लैंग्वेज समझता है उसके नाम दिए गए हैं यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पे आपको बताया भी गया, अगर क्वेश्चन आया कि सर व्हाट इज़ लैंग्वेज, ठीक है, लैंग्वेज प्रोसेसर, तो आपका आंसर ये होना चाहिए कि a language processor is a software that converts a program written in a computer language into machine language so that it can be understood by a computer. Yes, जब हम कोई डेटा या फिर इंफॉर्मेशन टाइप करते हैं तो उसको कंप्यूटर समझ ले, उसको मैकेनिकल लैंग्वेज में यानी कि कंप्यूटर की भाषा में कन्वर्ट कर दे, तो उसको बोला गया है लैंग्वेज प्रोसेसर। यस, <clears throat> इसके बाद आता है प्यारे बच्चों यूटिलिटी software. यूटिलिटी जो software होता है प्यारे बच्चों, इसमें कुछ ऐसे software होते हैं, यस, जो क्या काम करते हैं, यस, आप देखेंगे तो आपका जो आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है उसको मेंटेन करने का काम करते हैं। क्या करने का काम करते हैं? मेंटेन। फॉर एग्जांपल जैसे डिस्क क्लीनअप हो गया, आप देखते हैं बहुत सारा बोलते हैं ना फ़ोन में कचरा जमा हो गया है तो चलो इससे निकाल देते हैं, इसको हटा देते हैं। यस, ऐसे ही एंटीवायरस जो होते हैं, एंटीवायरस, हाँ आपने देखा होगा किसी के फ़ोन में रहता है या तो फिर पीसी में आपने देखा होगा, जिसमें हम क्या करते हैं, हम हमें हमें लिए हमें ये लगता है कि ये जो चीज़ होगी वो हमारे फ़ोन को डैमेज होने से या डेटा लॉस्ट होने से प्रोटेक्ट करेगा। यस, तो ऐसी चीज़ें जो होती हैं वो यूटिलिटी software होती हैं जो software को एक हेल्प प्रोवाइड करते हैं। यस, और software बेटर हो जाता है।
यूटिलिटी software के कुछ एग्जाम्पल दिए, जैसे नॉर्टन, ये उनके साइन और सिंबल हैं। यस, एवीजी, तो ये जो software है ये मैं आपको बता रहा हूँ एंटीवायरस का एग्जाम्पल है। अब हम बात करेंगे प्यारे बच्चों नेक्स्ट जो हमारा दूसरा टाइप का software है। पहला तो ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में हमने इतना कुछ पढ़ लिया, यस। अब हम बात करेंगे किसके बारे में, अब हम बात करेंगे एप्लीकेशन software के बारे में। तो एप्लीकेशन जो software होते हैं वो बहुत हेल्पफुल होते हैं। यस, ये जो software होते हैं एप्लीकेशन software, ये कभी-कभी तो बहुत सारे लोगों को देखते हुए जनरल पब्लिक के लिए डेवलप की जाती है, या तो फिर किसी इंस्टीट्यूट की, किसी आदमी की, यस, उनकी अगर स्पेशल रिक्वायरमेंट रहती है तो उसको देखते हुए स्पेशली डिज़ाइन किया जाता है। यस, इसमें जो सबसे जर्नल है जैसे विंडोज़ के द्वारा प्रोवाइड होते हैं तो Word, Excel and PowerPoint, जिसका नाम यहाँ पे दिया गया है, आप देख सकते हैं। वर्ड को हम वर्ड प्रोसेसिंग software बोलते हैं, एक्सेल को हम स्प्रेडशीट software बोलते हैं, पावर पॉइंट को हम ग्राफिक software के नाम से जानते हैं। बच्चों वर्ड का जो काम होता है वो ये कि जितने भी टेक्स्ट यानी हमें टाइपिंग वर्क करना है, जैसे कोई लेटर लिखना हो गया, यस, कोई पेपर बनाना हो गया, तो वो सब वर्ड में होते हैं प्यारे बच्चों। ऐसे ही स्प्रेडशीट की मैं बात करूँ, कोई अकाउंट वर्क हो गया, अमाउंट या कुछ डेटा लिखने की बात हो गई, यस, तो वो सब किस में आता है, स्प्रेडशीट यानी कि एक्सेल में आता है। फिर ऐसे ही प्यारे बच्चों प्रेजेंटेशन software के मैंने बारे में मैं बता दूँ आपको, जब कभी भी हमें पीपीटी, पीपीटी का फुल फॉर्म होता है पावर पॉइंट, यस, तो power point presentation, power point presentation होता क्या है, जब आप देखते होंगे बड़ी-बड़ी मीटिंग होती होंगी और वहाँ पर कुछ लोग ये करते होंगे कि चलिए आज हमें इस टॉपिक के बारे में आपको बताना है। आपने कंप्यूटर लैब में भी देखा होगा, पीपीटी आपको सिखाया होगा टीचर ने बनाना, यस, आप देखेंगे उसमें डिफरेंट डिफरेंट स्लाइड्स होते हैं, स्लाइड में कुछ लिखा रहता है, बारी-बारी से वो डिस्प्ले होते हैं और आप इन्फॉर्मेशन को देखते हैं, उसमें डिज़ाइन होता है, मूवमेंट भी होता है, एनिमेशन भी होता है स्लाइड के अंदर, यस, अक्षर अपने आप आ रहे हैं, चमक रहे हैं ऐसे। तो प्यारे बच्चों ये सारी चीज़ें जो हैं ये जर्नल, मैंने कुछ जर्नल एप्लीकेशन software के बारे में आपको बताया। यस, जैसे प्रेजेंटेशन के बारे में बताया कि हम मॉनिटर और एलसीडी प्रोजेक्टर लगा के देख सकते हैं, यस, स्लाइड को भी कॉपी कर सकते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस को दिखा सकते हैं, यस, मिनटों में हमारा कोई भी आसान सा काम हो सकता है प्रेजेंटेशन को लेकर। अब हम बात करेंगे प्यारे बच्चों स्पेसिफिक पर्पस एप्लीकेशन software के बारे में। जैसा कि मैंने बताया था कि कुछ खास एप्लीकेशन होती हैं जो कुछ खास लोगों के लिए बनाई जाती हैं। जैसे आप सोच रहे होंगे कि सर कैसे, तो बच्चों मैं आपको यहाँ बता दूँ, कभी-कभी क्या होता है कि जैसे मान लेते हैं एयरपोर्ट है, रेलवे है, स्टेशन है, बिलिंग सिस्टम है, तो इन सब सुपरमार्केट में तो क्या होता है कि उनके खुद के software बने होते हैं अलग से, यस, उनके खुद के एप्लीकेशन software बने होते हैं, जैसे ओरेकल है, यस, ओरेकल आप देखेंगे तो ये डिफरेंट डिफरेंट जो होते हैं ये एप्लीकेशन software है जो ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर चलते हैं और ये डिफरेंट डिफरेंट जो नीड्स होते हैं उनको मतलब।
फुलफिल करते हैं। तो इसको देख के डिज़ाइनर जो होते हैं, एप्लीकेशन डिज़ाइनर, वो डिज़ाइन करते हैं। यस तो बच्चों आज हमने किसके बारे में पढ़ा? बच्चों सबसे पहले तो आज हमने आ, दो आ, जो दो कंप्यूटर के जो दो पार्ट होते हैं, यानी कि हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर, उसके बारे में पढ़ा। Hardware which we can see, we can touch, software yes we can not touch, yes it is pre installed, yes on which various application file folder icon we can see. Yes तो ऐसा फिर हमने पढ़ा types of software, two type of software, one is operating system, then application software. Operating system भी थ्री टाइप के थे। एक एक में हमने क्या पढ़ा, operating system, language process, then utility software. फिर हमने एप्लीकेशन software में वर्ड, एक्सेल, माइक्रोसॉफ्ट, इन सबको देखा, इन सब के बारे में जाना। फिर स्पेशल डिज़ाइन जो एप्लीकेशन होते हैं, जैसे वो ओरेकल हो गया, यस, ऐसे डिफरेंट डिफरेंट जो नेम से हैं, यस, उन सबको भी हमने देखा कि किस तरह वो स्पेशली डिज़ाइन किए जाते हैं किसी इंस्टीट्यूट या किसी संस्था के लिए, यस, जो उनके जो नीड्स होते हैं उनको क्राइटर करते हैं, यानी कि उनको हेल्प करते हैं, यस, फुलफिल करने में। तो प्यारे बच्चों आज हमारे क्लास में इतना ही। यस, आई होप आपको वीडियो पसंद आए और आप बहुत सारी चीज़ें इससे सीखें। ओके बच्चों।